नमस्कार दोस्तों, आपका राजस्थान एंड भारत जी के चैनल में स्वागत है। आइए दोस्तों, करंट अफेयर की श्रृंखला को फिर से आगे बढ़ाते हैं। इससे पहले जो वीडियो बनाया था उसमें 50 क्वेश्चन करंट अफेयर के करवा दिए गए हैं और ये सेकंड वीडियो है, इसमें भी हम 50 क्वेश्चनों का अध्ययन करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं क्वेश्चनों के। उससे पहले मैं सभी से निवेदन करूंगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नीचे आपको लाल बटन दिखाई दे रहा होगा, वहाँ पर उस बटन को दबाकर आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। नोटिफिकेशन का बटन भी दबा लें ताकि आपके पास जो भी वीडियो डाले उसकी सूचना मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं इस क्वेश्चन को। मुख्यमंत्री ने हाल ही में वीर योद्धा हसन खां मेवाती पुस्तक का विमोचन किया। इस पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो आपको इस पुस्तक के लेखक बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा मुंशी खां बालोत इसके क्या है, लेखक हैं। तो यहाँ पर आपको देख सकते हैं पूरी व्याख्या के साथ वर्णन किया गया है। मुख्यमंत्री ने हाल ही में वीर योद्धा हसन खां मेवाती पुस्तक का विमोचन किया और इस पुस्तक के लेखक मुंशी खां बालोत एवं डॉक्टर फूल सिंह सहारिया हैं। तो इसके दो लेखक बताए जा रहे हैं, ठीक है। एक तो डॉक्टर है फूल सिंह सहारिया, दूसरे क्या है मुंशी खां बालोत। क्वेश्चन नंबर है बावन, राष्ट्रीय सहकार मसाला मेला का आयोजन हाल ही में कहाँ किया गया? तो ये कहाँ पर किया गया था? ये जयपुर में किया गया था। और इसकी आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है कि राष्ट्रीय सहकार मसाला मेला का आयोजन जयपुर के जवाहर कला केंद्र, तो आपको याद रखना है कहाँ पर किया, जवाहर कला केंद्र में चार से दस मई 2018 के मध्य ये किया गया था। तो आपको डेट भी ध्यान रखनी है, चार से दस मई 2018 और केंद्र कौन सा था? जवाहर कला केंद्र जयपुर में। क्वेश्चन नंबर है तिरपन, हाल ही में राज्य पक्षी गोडावन पर आधारित documentary in search of godown के लेखक कौन हैं? तो इनके लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं श्री वीपी धर। प्रसिद्ध डॉक्यूमेंट्री निर्माता श्री वीपी धर ने हाल ही में राज्य पक्षी गोडावन पर आधारित documentary in search of godown का निर्देशन किया है। क्वेश्चन नंबर है चौपन, राष्ट्रपति द्वारा हाल ही में राजस्थान को नहीं उपराष्ट्रपति उपराष्ट्रपति द्वारा हाल ही में राजस्थान को पंद्रहवीं विश्व ग्रामीण स्वास्थ्य सम्मेलन में कौन सा अवार्ड दिया गया है? तो आपको पता होना कौन सा अवार्ड दिया गया है, हेल्थ केयर एक्सीलेंस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन की ओर से राजस्थान को हेल्थ केयर एक्सीलेंस अवार्ड पंद्रहवें विश्व ग्रामीण स्वास्थ्य सम्मेलन में उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू द्वारा दिया गया है। तो आपको पता होना चाहिए कौन सा, पंद्रहवें विश्व ग्रामीण स्वास्थ्य सम्मेलन में।
अगला क्वेश्चन है, पचपन नंबर क्वेश्चन है, ग्रेट इंडियन ट्रेवल बाजार 2018 का आयोजन हाल ही में जयपुर में राजस्थान सरकार ने किसके सहयोग से किया? तो यहाँ पर ये जयपुर में हुआ था, किसके सहयोग से किया था? तो ये फिक्की के सहयोग से किया गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ग्रेट इंडियन ट्रेवल बाजार 2018 का आयोजन जयपुर में राजस्थान सरकार व federation of Indian chambers of commerce and institute यानी फिक्की द्वारा संयुक्त रूप से किया गया है। क्वेश्चन नंबर छप्पन, वर्ष 2020 तक राजस्थान में पर्यटकों की संख्या का लक्ष्य कितना रखा गया यानी कितने लक्ष्य है? तो इसका सही आंसर होगा पाँच करोड़। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि राजस्थान सरकार के पर्यटक विभाग द्वारा वर्ष 2020 तक पर्यटकों की संख्या का अनुमान अनुमानित आंकड़ा कितना बताया? पाँच करोड़ तक का बताया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान सरकार ने परिवहन विभाग की ओर से गुणतवें उनतीसवें राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह के अंतर्गत मनाए गए राज्य स्तरीय सड़क सुरक्षा अभियान का थीम क्या है? तो इसका थीम आपको बताना है। इसका थीम है सड़कें सुरक्षा और जीवन की रक्षा। गुणतीसवें उनतीसवें राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह के अंतर्गत 23 से 30 अप्रैल 2018 को मनाया गया और राज्य स्तरीय सड़क सुरक्षा सप्ताह का थीम है सड़क सुरक्षा जीवन रक्षा है, जिसकी शुरुआत जवाहर सर्किल जयपुर से की गई है। तो कहाँ से की गई है? जवाहर सर्किल जयपुर से इसकी शुरुआत की गई है। भगवान परशुरा परशुराम के देश के पहले पेनोरमा का शिलान्यास राजस्थान के किस जिले में किया गया है? तो कहाँ पर किया गया? चित्तौड़गढ़ जिले में इसका शिलान्यास किया गया है। यानी बजट 2018 में घोषित छह नए पेनोरमा में से एक भगवान परशुराम पेनोरमा का चित्तौड़गढ़ जिले से संबंध है। तो देखिए दोस्तों, इससे पनोरमा के कई क्वेश्चन पहले भी आए, तो आप पिछला वीडियो देख सकते हैं। अभी तक आपने हमारे चैनल को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर लें जल्दी से जल्दी और सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि इस प्रकार की जो भी वीडियो आए उसकी आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सहकारी विभाग निगम ने राजस्थान सरकार को किसानों की कर्ज माफी योजना हेतु कितना ऋण स्वीकृत किया गया है? तो कितना ऋण स्वीकृत किया गया है? पाँच हजार करोड़ रुपए। पाँच हजार करोड़ रुपए। अब देखिए दोस्तों, कुछ विद्यार्थियों के ये डाउट है कि आठ हजार करोड़ रुपए, लेकिन वो आठ हजार करोड़ रुपए नहीं है, क्योंकि ये कहा गया था आठ हजार करोड़ रुपए का नुकसान होगा, लेकिन यहाँ पर करेक्ट जो आंसर होगा वो पाँच हजार करोड़ रुपए का ही होगा।
अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है साठ, राजस्थान संगीत नाटक अकादमी जोधपुर का नया अध्यक्ष किसे मनोनीत किया गया है? तो सही आंसर होगा अशोक पांड्या को मनोनीत किया गया है। राजस्थान संगीत नाटक अकादमी की स्थापना 16 दिसंबर दो हज़ार उन्नीस सौ सत्तावन को राजस्थान सरकार द्वारा जोधपुर में की गई। तो कहाँ पर की गई थी? जोधपुर में की गई थी और इसके नए अध्यक्ष श्री अशोक पांड्या मनोनीत किए गए हैं। तो याद रखना है अशोक पांड्या और कहाँ पर? जोधपुर। अन्नपूर्णी दूध योजना जिसे हाल ही में शुरू किया गया है को किस सरकारी योजना से जोड़ा गया है? तो कौन सी सरकारी मिड डे मील योजना से जोड़ा गया है? और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 2 जुलाई 2018 से राज्य के समस्त राजकीय प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों में मिड डे मील योजना के अंतर्गत सप्ताह में तीन बार दूध पोषाहार उपलब्ध करवाया जाएगा। क्वेश्चन नंबर साठ, राज्य सरकार द्वारा शुरू निदान सॉफ्टवेयर का संबंध किससे है? तो इसका संबंध है चिकित्सा सेवा से, इसका विशेष संबंध है। यानी जो निदान online entry of predictive diagnosis on e औषधि सॉफ्टवेयर है, प्रदेश के चिकित्सा संस्थानों में विभिन्न मौसमी बीमारियों यानी गैर संचारी रोग सहित लगभग छियालीस बीमारियों की भी ई औषधि के निदान सॉफ्टवेयर पर ऑनलाइन एंट्री की जाएगी। प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत ग्रामीण आवास निर्माण के राजस्थान को देश में कौन सा स्थान जिला कौन सा स्थान मिला है? यहाँ पर जिला नहीं है, कौन सा स्थान है यहाँ पर है? तो इसका करेक्ट आंसर देखिए, यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम होने के कारण ये कट रहा है, तो इलेक्ट्रॉनिक प्रॉब्लम होने के कारण कोई मिस्टेक हो गई, तो इसका सही आंसर होगा तो आप देख सकते हैं कौन सा है, पांचवा। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है चौसठ, स्वच्छता सर्वेक्षण 2018 के अनुसार राजस्थान के किस शहर को सिटीजन फीडबैक में प्रथम स्थान मिला है? तो इसका सही आंसर होगा कोटा। तो राज्य स्वच्छता सर्वेक्षण ने 2018 में कोटा को सिटीजन फीडबैक में प्रथम स्थान दिया गया है। क्वेश्चन नंबर है पैंसठ, वसुंधरा सखी महिला वाहन की शुरुआत किस नगर परिषद द्वारा की गई है? तो कौन सा है वो? टोंक, टोंक नगर परिषद द्वारा वसुंधरा सखी महिला वाहन की शुरुआत की गई है। इसमें महिलाओं के लिए फ्री तथा सुरक्षित यात्रा के लिए ई रिक्शा की शुरुआत की गई है। अगला क्वेश्चन है, राज्य में संचालित चिराली योजना का लक्ष्य है। तो चिराली योजना का लक्ष्य किससे है? चिराली योजना का लक्ष्य महिला हिंसा रोकथाम से है। यानी राज्य में 26 से सितंबर 2017 से जवाहर कला केंद्र जयपुर से इस योजना की शुरुआत की गई। महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा महिला हिंसा रोकथाम हेतु शुरू इस योजना में गांव में महिला प्रेस, प्रेशर ग्रुप व स्वयं सहायता समूह बनाए गए हैं।
अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में सहयोग उपहार योजना से लाभान्वित समूह यानी किसको ये लाभ दे रहा है? ये विधवा महिलाओं को लाभ दिया जा रहा है। और यहाँ पर इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन दी हुई है, तो आपको मैं बता देता हूँ कि राज्य सरकार द्वारा संचालित सहयोग उपहार योजना के अंतर्गत विधवा महिलाओं की पुत्री की शादी हेतु सहयोग राशि दी जाती है और इस योजना की लाभार्थी बनने हेतु पुत्री का कम से कम आठवीं पास होना जरूरी है और शैक्षिक योग्यता के अनुसार सहयोग राशि का निर्धारण होता है। तो आठवीं पास, कम से कम आठवीं पास होना जरूरी है। सावित सावित्री बाई फुले महिला कृषक सशक्तिकरण योजना है, तो ये किससे संबंध रखती है? ये है डिजिटल भुगतान योजना से। और यहाँ पर इसकी पूरी इंफॉर्मेशन है कि सावित्री बाई फुले महिला कृषक सशक्तिकरण योजना कृषि उपज मंडियों, महिलाओं का ई भुगतान हेतु प्रोत्साहित करने से संबंधित है और इसमें महिला श्रमिकों की पुत्री की शादी पर पचास हजार रुपये की वित्तीय सहायता की जाती है, यानी राशि की सहायता की जाती है। मुख्यमंत्री जन आवास योजना के अंतर्गत किफायती आवास का प्रावधान किसके लिए है? तो सही आंसर होगा सभी के लिए। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है सत्तर है, राजस्थान में शिव शक्ति योजना का संबंध किससे है? तो राजस्थान में जो शिव शक्ति योजना चलाई जा रही है उसका संबंध किससे है? तो इसका करेक्ट आंसर देखिए, करेक्ट आंसर इसमें एक नंबर जो दिया हुआ है श्रमिक कल्याण के लिए, तो कौन सा है ये? श्रमिक कल्याण के लिए इसका ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन नंबर है, अब देखिए श्रमिक, यहाँ पर पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको बताऊं कि 1 जनवरी 2016 को शुरू हुई विश्व शक्ति योजना के तहत पंजीकृत श्रमिक अपनी बेटी की उच्च शिक्षा तथा विवाह के लिए पचपन हजार रुपये का अनुदान प्राप्त कर सकते हैं और इसे श्रम विभाग संचालित करता है। कौन करता है? श्रम विभाग संचालित करता है। राजस्थान में स्टार्टअप प्लेटफॉर्म हेतु किसकी शुरुआत की गई है? तो किसकी शुरुआत की गई है? स्टार्टअप विलेज की शुरुआत की गई है। क्वेश्चन नंबर है बहत्तर, राजस्थान में किसानों को कम कीमत पर सुपर ए व बी श्रेणी में कृषि उपज मंडी में गुणवत्तापूर्ण भोजन उपलब्ध करवाने वाली योजना है, तो वह किसान कलेवा योजना। किसानों को अपने स्वयं के क्षेत्र में उच्च गुणवत्ता वाले बीजों के उत्पादन में मदद करने हेतु राज्य सरकार की कौन सी योजना है? तो राज्य सरकार की कौन सी योजना है? राज्य सरकार की मुख्यमंत्री बीज स्वावलंबन योजना। अगला क्वेश्चन देखिए, अंतरा इंजेक्शन योजना संबंधित है। अंतरा इंजेक्शन योजना किससे संबंधित है? परिवार नियोजन से संबंधित है। यानी भीलवाड़ा से शुरुआत कहाँ से की गई है? भीलवाड़ा से शुरुआत की गई है और इस गर्भ निरोधक इंजेक्शन के माध्यम से तीन महीने तक परिवार नियोजन में सहायता मिलती है और ये इंजेक्शन सरकारी अस्पतालों में निःशुल्क मिलता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से निम्न में से राजस्थान सरकार की वह योजना कौन सी है जिसमें गर्भवती महिलाओं को घर पर अस्पताल की सुविधा मुहैया करवाई जाती है? तो कौन सी है? जननी एक्सप्रेस योजना। राज्य सरकार के अंतर्गत संचालित स्वास्थ्य सेवाओं में जननी एक्सप्रेस योजना के अंतर्गत गर्भवती महिलाओं के लिए घर बैठे अस्पताल की सुविधा एम्बुलेंस के माध्यम से उपलब्ध करवाई जाती है। इसका टोल फ्री नंबर 104 है। क्वेश्चन नंबर है चिंतन, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के तहत आशा सहयोगिनी का चयन कौन करता है? तो आशा सहयोगिनी का चयन कौन करता है? ग्राम पंचायत। आशा सहयोगिनी का चयन ग्राम पंचायत द्वारा राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन 2005 के तहत किया जाता है और आशा महिला एवं बाल विकास विभाग व चिकित्सा विभाग के बीच संयुक्त कार्य करता है होता है। अगला क्वेश्चन, बाल विवाह मुक्त राजस्थान अभियान किस बाल विवाह निषेध अधिनियम के तहत चलाया जा रहा है? तो किसके तहत चलाया जा रहा है? 2006 के तहत चलाया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में चल रही धन्वंतरी 108 टोल फ्री एम्बुलेंस सेवा है। तो टोल फ्री यानी धन्वंतरी 108 टोल फ्री एम्बुलेंस सेवा किसके लिए है? तो ये है मुफ्त मुफ्त आपातकालीन सेवा के लिए। अगला क्वेश्चन है, पन्नादाय जीवन अमृत योजना को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो अन्य किस नाम से जाना जाता है? आम आदमी बीमा योजना के नाम से जाना जाता है। यानी पन्नादाय पन्नादाय जीवन अमृत योजना आम आदमी बीमा जीवन बीमा योजना अंतर्गत बीपीएल वर्ग के लोगों को मृत्यु पर बीमा का प्रावधान। इसके अलावा इस योजना में नौवीं बारहवीं कक्षा में पढ़ने वाले विकलांग छात्रों हेतु मुफ्त जीवन बीमा छात्रवृत्ति की सुविधा उपलब्ध करवाई जाती है। क्वेश्चन नंबर है अस्सी, मुख्यमंत्री एकल नारी पेंशन योजना अंतर्गत लाभार्थी महिला की आयु कितनी होनी चाहिए? तो ये आंसर है इसका 18 वर्ष से अधिक होना जरूरी है। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री एकल नारी पेंशन योजना में 18 वर्ष या उससे अधिक आयु वर्ग की विधवा, तलाकशुदा, परित्यक्ता महिलाओं को पाँच सौ रुपये प्रति माह पेंशन का प्रावधान है।
राजस्थान में जन कल्याण पंचायत पंचायत शिविर योजना का नाम किस महापुरुष के नाम पर है? तो क्या है पंडित दीनदयाल उपाध्याय। क्वेश्चन नंबर है बयासी, राजस्थान में ग्रामीण गौरव पथ के अंतर्गत बनने वाली सड़कों की लंबाई क्या है? तो बनने वाली सड़कों की लंबाई कितनी होगी? 0.5 से 2 किलोमीटर, यानी ग्रामीण गौरव पथ के अंतर्गत 0.5 किलोमीटर से 2 किलोमीटर लंबी सीमेंट कंक्रीट की सड़क का निर्माण किया जाता है। तो ये आप देखा होगा, ये आजकल इसका काम चल रहा है। और यहाँ पर एक विशेष बात दी हुई है कि सभी नौ हज़ार आठ सौ इक्यानवे ग्राम पंचायत पंचायतों पर निर्माण कार्य जारी है। और राजस्थान राज्य राजमार्ग अधिनियम 2015 के तहत राज्य में 14 नए राज्य मार्ग राजमार्ग का सार्वजनिक निजी भागीदारी से निर्माण किया जाएगा। एलईडी लाइट वितरण में राजस्थान का देश में कौन सा स्थान है? तो कौन सा स्थान है? प्रथम है, यानी बिजली खपत में कमी करने के उद्देश्य से वितरित की जाने वाली एलईडी लाइट वितरण मामले में राजस्थान का देश में प्रथम स्थान रहा है। न्याय आपके द्वारा योजना का संबंध किससे है? तो किसानों के मुकदमों से है, यानी राजस्व लोक अदालत द्वारा वर्ष 2015 में शुरू किए गए अन्याय आपके द्वारा के अंतर्गत किसानों को खेती जमीन आदि के मुकदमों के राहत देने की व्यवस्था है। और इस योजना में न्याय प्रणाली से जुड़े अधिकारी सभी एक जगह एकत्रित होंगे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में डब्ल्यू एच ओ यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा सौ देशों में सौ देशों के 400 शहरों को वायु प्रदूषण के अनुसार रैंकिंग की गई है। इसमें राजस्थान के कितने शहर शामिल हैं? तो आपको बताना है राजस्थान के दो शहर शामिल हैं। और राजस्थान के दो शहर शामिल कौन कौन से आपको पता होना चाहिए कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के सबसे प्रदूषित 400 शहरों में से राजस्थान के दो शहर, एक तो जयपुर यानी बारहवां और जोधपुर चौदहवां स्थान है और शामिल किया गया है। हाल ही में भारतीय सेना का युद्ध अभ्यास गांडीव विजय या विजय प्रहार कहा किया गया? तो इसका सही आंसर होगा बीकानेर, यानी भारतीय सेना द्वारा ये किया गया था और बीकानेर जिले में, और क्षेत्र का नाम यहाँ पर महाजन क्षेत्र। अगला क्वेश्चन है, चौदहवीं विधानसभा के अंतर्गत अंतिम सत्र ग्यारहवां यानी तक राज्य विधानसभा में महिला विधायकों की संख्या कितनी है? तो महिला विधायकों की संख्या है वो 27 है, यानी राजस्थान उपचुनाव 2018 के बाद विधानसभा में महिला विधायकों की संख्या 27 है।
देश की पहली सिंचाई परियोजना जिसमें 1600 किलोमीटर पाइपलाइन का नेटवर्क बिछाया जाएगा, तो इसका सही आंसर होगा धौलपुर लिफ्ट सिंचाई परियोजना। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के कितने शहरों में कचरे से बिजली बन, बनाने का संयंत्र लगाना प्रस्तावित है? तो कितने? तीन, यानी राजस्थान के जयपुर, जोधपुर और कोटा में यह लगाए जाने की। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चित्तौड़गढ़ का बागल व वारी क्षेत्र किस धातु के भंडार मिलने के कारण चर्चा में रहे हैं? तो किसके कारण है? तांबा मिलने के कारण। चित्तौड़गढ़ का बागल व वारी क्षेत्र तांबा के भंडार मिलने के कारण चर्चा में आए हुए हैं। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे, हाल ही में बांसवाड़ा, उदयपुर जिलों को भूकिया व डागोचा क्षेत्र किस धातु के भंडार मिलने के कारण चर्चा में रहे? तो इसका आंसर होगा सोना। हाल ही में राजस्थान निर्वाचन आयोग का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किसे नियुक्त किया? देवेंद्र झाझड़िया को नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, देश का पहला पत्थर की ढलाई से टाइल्स बनाने का कारखाना कहाँ लगाया जाएगा? तो ये कहाँ लगाया जाएगा? कोटा में लगाया जाएगा। यानी कोटा में देश का पहला पत्थर की ढलाई से टाइल्स बनाने का कारखाना लगेगा और ये कारखाना प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड, कोटा नगर निगम यानी रिको ज्वाइंट वेंचर इस प्लांट की स्थापना करेंगे। क्वेश्चन नंबर है चौरानवे, हाल ही में हाल ही में राष्ट्रपति द्वारा पंडित राम नारायण शर्मा राष्ट्रीय आयुर्वेद पुरस्कार किसे दिया गया? तो सही आंसर होगा प्रोफेसर बनवारी लाल गौड़ को ये दिया गया था। और राजस्थान आयुर्वेद विश्वविद्यालय जोधपुर के कुलपति प्रोफेसर बनवारी लाल गौड़ को वर्ष 2014 के लिए पंडित राम नारायण शर्मा राष्ट्रीय आयुर्वेद पुरस्कार राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा दिया गया। क्वेश्चन नंबर है पिचानवे, अंतर्राष्ट्रीय ऊँट उत्सव 2018 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो ये कहाँ पर किया जाएगा? जयपुर में नहीं, बीकानेर में किया जाएगा। यानी बीकानेर में 13 से 14 जनवरी 2018 का अंतर्राष्ट्रीय ऊँट उत्सव का आयोजन किया गया। प्रथम राजस्थानी महिला फाइटर पायलट कौन बनी है? तो सही आंसर होगा मोहना सिंह।
सत्तानवे नंबर क्वेश्चन है, Bill and Melinda Gates Foundation द्वारा एशिया व अफ्रीका के 16 चयनित स्वस्थ शहरों में राजस्थान का एकमात्र कौन सा शहर शामिल है? तो कौन सा है? डूंगरपुर। और यहाँ पर पूरी इन्फॉर्मेशन आप ये देख सकते हैं कि अमेरिका के Bill and Melinda Gates Foundation के वेस्ट नीदरलैंड संस्था के ठोस कचरा प्रबंध एवं सेप्टेज सेप्टेज वेस्ट निस्तारण पर रिसर्च करने के लिए एशिया व अफ्रीका के 16 शहरों का चयन किया गया, जिसमें भारत के चार शहर शामिल हैं। कौन कौन से? डूंगरपुर राजस्थान, पुणे, त्रिची और वारंगल। क्वेश्चन नंबर अठानवे, अट्ठाईसवां पश्चिमी राजस्थान उद्योग हस्तशिल्प उत्सव का आयोजन कहाँ हुआ? तो इसी कहाँ पर हुआ था? ये जोधपुर में हुआ था। पंद्रह चौदह जनवरी 2018 तक जोधपुर में ये हुआ था अट्ठाईसवां। क्वेश्चन नंबर है निन्यानवे, जनवरी 2018 में रांची में आयोजित रूरल नेशनल फेडरेशन कप में मुक्केबाजी स्पर्धा में किसने स्वर्ण पदक जीता? तो किसने जीता? दयाल सिंह शेखावत। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर है सौ, राजस्थान के किस जिले में हाल ही में प्रथम राजस्थान का यानी ऑल वुमेन रेलवे स्टेशन बना है? तो ये कहाँ पर बना है? तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये बना है जयपुर। जयपुर का गांधीनगर रेलवे स्टेशन राजस्थान का पहला एवं देश का दूसरा और ऑल वुमेन रेलवे स्टेशन उन्नीस फरवरी 2018 को ये बना था। तो दोस्तों ये हमारे पूरे प्रश्न हो चुके हैं। आने वाले वीडियो में आपको 170 प्रश्न और करवाए जाएंगे, तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए और चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।